पंजीकरण से पहले उम्मीदवारों को निर्देश ध्यान से पढ़ना चाहिए। डॉट उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि वे सभी अपेक्षित विवरण सावधानीपूर्वक भरें और जमा करने से पहले ठीक से जांच लें। चूँकि सबमिट करने के बाद किसी सुधार संपादन की अनुमति नहीं है। डॉट किसी भी गलत गलत जानकारी के कारण अस्वीकृति हो सकती है। उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि वे ऑनलाइन आवेदन में अपना सही और सक्रिय मोबाइल नंबर और ईमेल पता भरें। सभी पत्राचार संचार केवल मोबाइल ईमेल के माध्यम से किया जाएगा। डॉट उम्मीदवारों को नियमित अपडेट के लिए राष्ट्रीय छात्रवृत्ति पोर्टल देखने की भी सलाह दी जाती है। डॉट एनएसपी पर registration के लिए आधार अनिवार्य होगा। प्रमुख आवेदक यदि आधार नहीं सौंपा गया है तो उम्मीदवार को आधार के लिए नामांकन करना होगा और आधार नामांकन पहचान का उपयोग करके पंजीकरण करना होगा। ईआईडी नाबालिग आवेदक यदि आधार सौंपा गया है तो उम्मीदवार को आधार का उपयोग करके नामांकन करने की सलाह दी जाती है। जहां नाबालिग आवेदक का आधार ईआईडी निर्दिष्ट नहीं किया गया है। माता-पिता कानूनी अभिभावक का आधार अनिवार्य रूप से आवश्यक होगा। डॉट ईआईडी वाले आवेदनों के लिए छात्रवृत्ति केवल आधार प्रस्तुत करने पर ही वितरित की जाएगी। डॉट उम्मीदवारों की साख सत्यापित करने के लिए आधार आधारित ईकेवाईसी की जाएगी। डॉट सभी छात्रवृत्ति भुगतान केवल आधार पेमेंट ब्रिज एपीबी का उपयोग करके किए जाएंगे। उम्मीदवारों ने यह सुनिश्चित करने का अनुरोध किया कि आधार में जनसांख्यिकीय विवरण स्कूल संस्थान के रिकॉर्ड के समान ही होंगे। यदि कोई अंतर पाया जाता है तो उसे आधार में ठीक किया जाना चाहिए। डॉट माता-पिता के आधार के माध्यम से किया गया पंजीकरण केवल तब तक वैध होगा जब तक छात्र नाबालिग है। एक बार जब उम्मीदवार बालिग हो जाता है तो एनएसपी पर आधार को अपडेट करना उसकी जिम्मेदारी होगी। डॉट उम्मीदवारों को यह सुनिश्चित करने की सलाह दी जाती है कि यूआईडीएआई से ओटीपी प्राप्त करने के लिए उनका मोबाइल नंबर आधार से जुड़ा हुआ है। मोबाइल लिंकिंग स्थिति की जांच करने के लिए कृपया H T T P S colon slash slash M Y D H A R U I D I dot gov dot in verify mail mobile पर जाएं। डॉट उम्मीदवारों को यह सुनिश्चित करने की सलाह दी जाती है कि बैंक खाता आधार से जुड़ा होना चाहिए। सीडिंग स्थिति की जांच करने के लिए कृपया H T T P S colon slash slash R A S D N T dot U A D I dot G O V dot I N slash.
उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि वे स्वचालित सत्यापन के लिए अपने डिजिलॉकर खाते को सक्रिय और अपडेट करें। डॉट अन्य निर्देश दिशानिर्देश अधिवास राज्य अधिवास राज्य का अर्थ वह राज्य है जिसमें छात्रों का स्थायी पता है। छात्रों को अपना अधिवास राज्य सही ढंग से प्रदान करना आवश्यक है, क्योंकि उनके आवेदन सत्यापन के लिए उनके अधिवास राज्य से संबंधित अधिकारियों को भेजे जा सकते हैं। छात्रवृत्ति श्रेणी छात्रवृत्ति योजना या तो पोस्ट मैट्रिक योजना के लिए प्रीमैट्रिक योजना हो सकती है। दसवीं कक्षा तक के छात्रों के लिए उपलब्ध किसी भी छात्रवृत्ति योजना को प्रीमैट्रिक योजना कहा जाता है, जबकि शेष योजनाएँ पोस्ट मैट्रिक योजनाओं की श्रेणी में आती हैं। पंजीकरण से पहले उम्मीदवारों को निर्देश ध्यान से पढ़ना चाहिए।